तो दोस्तों, आज की दो मिनट की वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि सनराइज और सनसेट के टाइम पे सन का कलर रेड क्यों दिखाई देता है। यानी ये क्वेश्चन अक्सर आपके पेपर में भी आता है, why sun appears red during sunrise and sunset. आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम ये जानते हैं कि सनलाइट डिफरेंट कलर से मिलकर बनी होती है और इन डिफरेंट कलर्स की वेवलेंथ भी डिफरेंट होती है। जब सनलाइट एटमॉस्फेयर में एंटर करती है तो वो एटमॉस्फेयर के टाइनी पार्टिकल से स्कैटर हो जाती है। अब स्कैटरिंग ऑफ लाइट तो आप जानते ही हैं, यानी जब लाइट अपने स्ट्रेट पाथ से किसी ऑब्जेक्ट या फिर ऑब्स्टिकल से टकराने पर डेविएट हो जाती है। अब होता क्या है तो सनलाइट की ब्लू कलर की वेवलेंथ छोटी होने की वजह से वो एटमॉस्फेयर के टाइनी पार्टिकल से बहुत ज़्यादा स्कैटर होती है as compare to yellow, orange और रेड के। तो जब हम स्काई की तरफ देखते हैं तो यही ब्लू लाइट स्कैटरिंग की वजह से हमारी आंखों में एंटर कर जाती है और हमें आसमान ब्लू दिखाई देता है। लेकिन सनराइज और सनसेट के टाइम पर सन हॉरिजॉन में होता है, जिसकी वजह से हमारी आंखों तक पहुंचने के लिए सन से आने वाली लाइट रेस को अर्थ के एटमॉस्फेयर में ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है और इस जर्नी में जो शॉर्टर वेवलेंथ्स की लाइट होती हैं वो पहले ही स्कैटर हो जाती हैं और वही लाइट्स हमारी आंखों तक पहुंचती है जिनकी वेवलेंथ लंबी होती है। और ये हम जानते ही हैं कि रेड कलर की लाइट की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है और एटमॉस्फेयर में लाइट की इसी स्कैटरिंग की वजह से रेड कलर हमारी आंखों तक पहुंचता है और इसी वजह से सनराइज़ और सनसेट के टाइम पे हमें एटमॉस्फेयर रेड कलर का दिखाई देता है। आगे आपके लिए और भी साइंस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लाता रहूँगा, वो भी शॉर्ट टाइम में। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Khel Khel Me Gyan. Okay, thank you.